Hello everyone, welcome to EduShield. So कल यानी फिफ्टींथ ऑफ जुलाई से आपके CUET के एंट्रेंस एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो आपने एग्जाम से पहले उन सभी बातों का ध्यान रखना है जो बातें आपको एनटीए ने बता रखी है, ठीक है। तो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे उन सारी डिटेल पॉइंट्स के ऊपर जो आपके एनटीए ने आपको बताई है, ताकि एग्जाम आप बिल्कुल अच्छे से दे सको, ठीक है। और आपने इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखना है क्योंकि ये जो बात है आपकी छोटी है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ये सारे गाइडलाइंस जो कि आपके एनटीए ने आपके ऑफिशियली आपकी रिलीज की है, जो कि उनके वेबसाइट पे भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो इन सभी पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप भी इसे ध्यान से आप रीड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, आप सभी ने अपने एडमिट कार्ड निकाल लिए होंगे और अगर आपने एडमिट कार्ड निकाल लिए तो अच्छी बात है, अगर आपने नहीं निकाले तो इन बातों का ध्यान रखना है। आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो ध्यान रखिए कि अपना कलर्ड में निकलवाएं, ठीक है। तो अपना आप जो एडमिट कार्ड है वो आप किसमें निकलवाएं, कलर्ड के अंदर, ठीक है। क्योंकि जब आप कलर्ड में एडमिट कार्ड निकालोगे तो आपके जो एडमिट कार्ड है उसमें फोटो आपकी एक तो बहुत क्लियर आएगी, उसके बाद चीजें आपको बिल्कुल अच्छे से दिखेंगी, ठीक है। क्योंकि कई बार होता क्या है, ब्लैक एंड व्हाइट की जो प्रिंट होती है वो उतनी अच्छी नहीं होती है, तो आप कोशिश करें कि आप कलर्ड में ही प्रिंट आउट निकलवाएं, ठीक है। तो अब वो आप आसानी से निकलवा सकते हैं। इसके बाद जो आपको ध्यान रखना है वो रखना है आपने टाइमिंग्स का। जैसे कि आपका अगर आपका एग्जाम सुबह स्टार्ट हो रहा है तो आपने ये ध्यान रखना है कि आप अपने एग्जाम सेंटर पे आधे घंटे पहले ही पहुंच जाए। अगर आपका एग्जाम नौ बजे स्टार्ट हो रहा है तो आप साढ़े आठ बजे अपने सेंटर पे पहुंच जाए, ठीक है। क्योंकि अगर आप जल्दी पहुंचोगे तो आप वहां पे जाके रिलैक्स कर पाओगे, वहां पे आपको बैठने की जगह मिल जाएगी, तो आप जाके वहां पे अपने आप को रिलैक्स कर सकते हो, ठीक है। अगर आप वहाँ लेट ही पहुंचोगे तो आप वहाँ पे सब कुछ जल्दी जल्दी होगा आपके साथ, तो आप बहुत कंफ्यूज हो सकते हो। अगर लेकिन आप जल्दी पहुंच जाओगे तो आप सब कुछ वहाँ पे रिलैक्स से कर पाओगे, आप अपने चीज़ों को टाइमिंग लेकर कर पाओगे, आप वहाँ पे चीज़ों को पूछ पाओगे लोगों से अच्छे से, ठीक है। तो कोशिश करो कि आप वहाँ पे हाफ एन आवर पहले पहुंच जाओ, ठीक है। तो दूसरा बात ये ध्यान रखना है। इसके बाद आप अपने साथ एडमिट कार्ड और भी जो चीज़ें आप वो अपने साथ लेके जाओ, जरूरी चीज़ें, ठीक है। इसके बाद आपने जो अपनी रिपोर्टिंग टाइम है, जो कि मैंने पहले बता चुका हूँ आपको, उसका ध्यान रखना है। रिपोर्टिंग टाइम जो आपके एडमिट कार्ड में मेंशन है, अगर आठ बजे है तो आप हाफ एन आवर पहले पहुंचो। अगर आपकी रिपोर्टिंग टाइम नौ बजे है तो उससे भी आप हाफ एन आवर पहले पहुंचो। तो जो भी आपकी रिपोर्टिंग टाइम होगी तो उससे आपने आधे घंटे पहले ही पहुंचना है, ठीक है। अब जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी, हमने एडमिट कार्ड के कलर की बात कर ली, इसके साथ साथ आपने अपने साथ कुछ पासपोर्ट साइज फोटो भी रखने हैं। इसमें अगर आपको एक कह रखा है तो आप कोशिश करो अपने साथ जो पासपोर्ट साइज फोटो है आपकी वो दो से तीन रखो अपने साथ, ठीक है। कोशिश करो कि आप तीन अपने साथ पासपोर्ट साइज फोटो रखो, एक आप अपने जो फाइल लेके जाओगे आप उसमें रख लो और दो अपने साथ पॉकेट में आप लेके जाना, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। और जो कि फोटो आपने अपने एडमिट कार्ड में आपने अपलोड की थी, जो कि आपने जब अपना फॉर्म भरा था उस टाइम पे आपने फोटो अपलोड की होगी, सेम फोटो आप अपना कल साथ में लेके जाना। और जब भी आपका एग्जाम हो सीयूईटी का, तब आपने वो फोटोज अपने साथ ले जानी है, वो सेम फोटोज जो कि आपने अपलोड की थी फॉर्म भरते टाइम पे, ठीक है। तो एडमिट कार्ड के ऊपर आपने अपनी फोटो देखी होगी, सेम फोटो आपको लेके जानी है। आपके पास वो फोटो पड़ी होगी, ठीक है। अगर फोटो आपके पास वो सेम नहीं है तो कोशिश करो कि आप उसके स्कैन करो और उसकी अपना फोटो निकलवा लो, ठीक है। अभी आपके पास टाइम है तो आप फटाफट जाके वो चीज कर सकते हो, ठीक है। कोशिश करो कि आप वो सेम फोटो लेकर जानी ही जानी है, ठीक है। और इसके बाद जो आप एक्स्ट्रा फोटो ले जा रहे हो वो आपको वहाँ पे अटेंडेंस शीट में भी आपको मिलेगी, जहाँ पे आपको साइन करना होगा। ये हर एग्जाम में आपके साथ होता है कि आपके पास वो इन्विजिलेटर आते हैं आपके पास, आप वहाँ पे सीट को साइन करोगे अपने सिग्नेचर, उसके बाद साथ ही में आप वहाँ पे अपना फोटो पेस्ट करोगे, तो वो आपको सब कुछ बताएंगे। लेकिन उसके साथ आपको अपने साथ फोटो लेके जानी है ताकि आप वो चीज़ें प्रोसेस में आप पार्ट ले सको, वहाँ पे अपनी फोटो चिपका सको, ठीक है। क्योंकि ये सब चीज़ें आपकी चेकिंग होती है, तो इस बातों को आपने ध्यान रखनी है। इसके बाद आपने ध्यान रखनी है कि अपने साथ एक फोटो आईडी प्रूफ जरूर लेके जाओ, जिसमें आपका Aadhaar card, PAN card, driving licence, ये सब कुछ आ सकता है। नॉर्मली सबके पास आधार कार्ड होता है, तो आपने आधार कार्ड जरूर लेके जानी है। और ये बात याद रखना कि जितने भी आप ओरिजिनल आधार कार्ड ही लेके जानी है, ठीक है। तो आपने ये ध्यान रखना है, आपकी एंट्री तभी होगी जब आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ होगा, ठीक है। ऑप्शन है आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ के अंदर कि आप पैन कार्ड, ड्राइविंग कार्ड, ठीक है, आपकी बहुत सारी लिस्ट में आप यहाँ देख सकते हो, पैन कार्ड होगी, ड्राइविंग कार्ड होगी, वोटर आईडी कार्ड होगी, पासपोर्ट हो गया, आधार कार्ड हो गया, तो ये सब चीज़ों में से आप कुछ भी लेकर जा सकते हो, ठीक है। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। इसके बाद जो आपने जो मास्क पहन के रखा होगा वो आपसे वो उतरवा लेंगे, आपको वहाँ पे नया मास्क दिया जाएगा, तो इन बातों को भी ध्यान रखना है। आप वहाँ पे कुछ कह नहीं सकते उन्हें क्योंकि वो उनका प्रोसीजर है। आपके जो मार्क्स होंगे आपको वो उतरवा लेंगे और वो आपको एक नया मार्क्स देंगे ताकि आप भी फील कंफर्टेबल करो, ताकि आप अच्छे से आप वहाँ पे एग्जाम दे पाओ, ठीक है। तो ये सब चीज़ ध्यान रखना है। और अपने साथ गलती से भी आप अपने साथ कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो आपकी वॉचेज होगी वो सब आप मत पहन के जाना। साथ ही साथ आप नहीं अपने साथ कोई ज्योमेट्री, पेंसिल बॉक्स ये सब मत लेके जाना क्योंकि वहाँ पे उसकी कोई नीड नहीं है, ठीक है। वो आपको पेन प्रोवाइड करेंगे, अगर आप लेके जाना भी चाहते हो तो एक बॉल पेन आपका ब्लू बॉल पेन आप अपने साथ लेके जाओ, वैसे वो आपको वहाँ पे गिवन प्रोवाइड करेंगे, आपको शीट और वो बॉल पेन दी जाएगी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है। बाकी आपको वहाँ पे किसी चीज़ की जरूरत नहीं है। आपका एमसीक्यू में पेपर होने वाला है और सीबीटी फॉर्म में पेपर होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, तो वहाँ पे आपको सिर्फ कुछ सॉल्यूशन के लिए आपको वहाँ पे रफ की जरूरत पड़ेगी, बाकी आपको किसी चीज़ के लिए भी आपको वहाँ पे ज़्यादा चीज़ जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपने वहाँ पे क्लिक करना है माउस से, ठीक है। तो इन बात का ध्यान रखना है, अपने साथ कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें मत लेके जाना, ठीक है। तो इस सब बातों का आपने ध्यान रखते चलना है। इसके बाद अगर आप कोई भी स्टूडेंट डायबिटीज़।
है उनके स्टूडेंट को, तो वो अपने साथ कोई भी शुगर टैबलेट लेके जा सकते हैं, कोई फ्रूट्स लेके जा सकते हैं, ठीक है, सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको डायबिटीज़ है, ठीक है। तो इन बात इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है, अगर आपने जो बाई चांस अगर आपने अपना जो मीडियम था वो हिंदी भरा है कि आप अपना एंट्रेंस एग्जाम हिंदी में देना चाहते हैं और गलती से आपका वहाँ पे जो एग्जाम है वो इंग्लिश में शो हो रहा हो, तो आपने घबराना नहीं है। आपके पास वहाँ पे बहुत सारे हेल्पिंग के लिए लोग खड़े होंगे, आपके इन्विजिलेटर होगा, आपने उन्हें कॉल करना है, ठीक है, मतलब आप उन्हें बोल सकते हो, वो आपको आएंगे और आपके लिए सॉल्यूशन गिवन देंगे, ठीक है। तो आपने इन बातों को ध्यान रखना है, आपने चिंता नहीं करनी कि अब मेरा पेपर कैसे होगा, ठीक है, आपने उन्हें बुलाना है और वो आपको पूरा सॉल्यूशन, सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। आप उन्हें जो कहोगे वो आपको बताएंगे कि आपको कैसे कैसे स्टेप आगे करना है ताकि आप ये अपना एग्जाम को हिंदी में कन्वर्ट कर सको, ठीक है। क्योंकि होता क्या है ना, कई बार, अ, टेक्निकल ग्लिच आ सकता है, तो आपने उसमें गिवन है आपके एडमिट कार्ड के, आपके जो एनटीए ने जो ऑफिशियल आपकी जो GUIDELINES निकाली है उसमें भी आपको बता रखा है उन्होंने कि अगर कुछ भी आपको वहाँ पे दिक्कत आती है तो आप किससे पूछोगे, वहाँ पे आपके लिए बहुत सारे लोग खड़े होंगे, आप उनसे पूछ सकते हो। हर बच्चे को कोई भी डाउट हो अगर तो आप उनसे पूछ सकते हो। अब ऐसा नहीं है कि आप अपना सिलेबस से रिलेटेड डाउट पूछने बैठ गए वहाँ पे, ठीक है। आपको डाउट किससे पूछना है, टेक्निकल प्रॉब्लम कुछ आ गई उससे रिलेटेड आपको डाउट पूछना है, ठीक है। तो आपसे जैसे कई बच्चे होंगे जिन्हें आदत नहीं होगी आपके कंप्यूटर में एग्जाम देने की, तो वो बच्चे आप क्या करेंगे, हर छोटी बात पे आप अपनी हेल्प ले सकते हो। आपने ये नहीं सोचना कि इतनी छोटी बात मुझे क्यों नहीं आती, मैं कैसे पूछूं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने हर बात पूछनी जो भी आपको समझ नहीं आए। अगर आपसे वहाँ पे पासवर्ड नहीं डाला जा रहा तो आप पूछो उनसे कि मुझे क्या करना है, ठीक है। तो आपने इन बातों को ध्यान रखना है। आपके पास जो भी डाउट हो तो आप उनसे पूछ सकते हो, ठीक है। आपने घबराना नहीं है, इन सारी बातों का आपने ध्यान रखना है। और मैंने जो बताया आपको इन सारे पॉइंट्स में आपने बिल्कुल से ध्यान रखना है। सबसे पहले आपका एडमिट कार्ड और जो सामान हो उसके अंदर आपने अपनी एडमिट कार्ड, फोटो, आपने फेविस्टिक रख लेनी है अपने साथ, और भी जो पेन हो गया, ठीक है, पेन में आपने बॉल ब्लू पेन रख लेना अपने साथ, और ये सब चीज़ें आपने एक फाइल में रख लेनी है ताकि जब आप वहाँ लेके जाओ तो ज़्यादा परेशानी ना हो आपको, ठीक है। और सुबह सेंटर में बिल्कुल टाइम से पहुँचो और एग्जाम को बिल्कुल फ्रेश माइंड से स्टार्ट करना, ठीक है। और किसी चीज़ की चिंता नहीं करनी आपने, कोई भी आपको डाउट हो तो वहाँ पे आपने पूछ लेना है, ठीक है। और जैसे मैंने बताया आपको, इन सब बातों का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है, ठीक है। और सभी चीज़ आप बिल्कुल अच्छे से करोगे, आपने जितनी तैयारी की है, आपने घबराना नहीं है कि कई बच्चों का पेपर अगस्त में, आप अभी अपना एग्जाम दो, ठीक है, सब कुछ सही होगा, प्रोसेस आपका बिल्कुल फेयर होने वाला है, जो कि आपके CUET और एनटीए ने आपको बिल्कुल कह रखा है, ठीक है। एनटीए ने भी आपके कह रखा है ये चीज़ कि जो प्रोसेस होगा बिल्कुल फेयर एंड फाइन होगा, किसी बच्चे के लिए ये नहीं कि आसान होगा, किसी के लिए हार्ड होगा, सभी के लिए कॉमन आपको प्लेटफॉर्म बनाया गया है ताकि आप एग्जाम बिल्कुल अच्छे से कर सको, ठीक है। सो कल के लिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। आप अपना एग्जाम बिल्कुल अच्छे से करके आओ और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखो, आपका रिप्लाई जरूर किया जाएगा। और कल से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप जल्दी से अपना डाउट कमेंट में लिख सकते हो, आपका रिप्लाई जरूर हम करेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर कोई भी डाउट्स हो आपके पास तो आप वो हमें बता सकते हैं। आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल पे हमें फॉलो करके हमें डाउट लिख सकते हैं, आपका रिप्लाई जरूर किया जाएगा। इसके साथ आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो ताकि आपके पास सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन CUET से रिलेटेड और भी बाकी एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड आपके पास रोज आती रहे। तो इन बातों को ध्यान रखना है आपने, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है ताकि आपके पास सारी नोटिफिकेशन आ जाए और मेक श्योर कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करें ताकि आपके पास उससे रिलेटेड भी सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंचती रहे। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।